Hello दोस्तों, welcome to my channel Subh Lakshya. दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि ये जो हमारा सेशन है ये English story का सेशन है। इसमें हम लोग English story के माध्यम से इंग्लिश के नए नए ग्रामर के रूल सीखते हैं और साथ ही साथ इंग्लिश के नए नए वर्ड सीखते हैं। तो चलिए दोस्तों, हम लोग इस सेशन की शुरुआत करते हैं। और ये जो हमारा सेशन है ये इस सेशन का तीसरा वीडियो है। तो चलिए हम लोग तीसरे वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो जो हमारा तीसरा वीडियो है, इस तीसरे वीडियो का जो स्टोरी है उसका टाइटल है the dog and the bone. The dog, dog मतलब होता है कुत्ता, एंड मतलब और, बोन मतलब हड्डी। तो कुत्ता और हड्डी, ये हमारा स्टोरी का टाइटल है, कुत्ता और हड्डी। तो चलिए अब हम लोग स्टोरी को पढ़ना शुरू करते हैं। Once there was a dog who wandered the streets night and day in search of food. Once, एक बार, वंस का मतलब होता है एक बार। एक बार देयर वाज अ डॉग, एक कुत्ता था। देयर, देयर का यहाँ पे कोई मीनिंग नहीं है। वॉज मतलब था, आ मतलब एक, डॉग मतलब कुत्ता। एक बार एक कुत्ता था। यहाँ पे जो देयर का इस्तेमाल हुआ है, यहाँ पे देयर का कोई सेंस नहीं आता है। देयर का इस्तेमाल सिर्फ सेंटेंस के फॉर्मेशन के लिए किया गया है। अगर आप हमारे पहले के वीडियो देखे होंगे English story के, तो उसमें हमने बताया था कि जो देयर का इस्तेमाल होता है वो इंग्लिश में दो तरीके से किया जाता है। देयर का इस्तेमाल एक तो सेंटेंस फॉर्मेशन के लिए किया जाता है, जैसे कोई चीज़ को जब बताना हो, किसी वस्तु के बारे में, किसी चीज़ के बारे में जब हमें बताना होता है तो वहाँ पे जो सेंटेंस बनता है तो सेंटेंस के फॉर्मेशन के लिए देयर का इस्तेमाल होता है। जैसे कि एक राजा था, देयर वाज अ किंग। एक कुत्ता था, जैसे यहाँ पे है देयर वाज अ डॉग। एक घोड़ा था, देयर वाज अ हॉर्स। तो इस प्रकार से किसी भी चीज़ के बारे में हमें बताना हो, किसी भी वस्तु के बारे में बताना हो, तो वहाँ पे हम लोग देयर का इस्तेमाल करते हैं। और दूसरा देयर का इस्तेमाल होता है वहाँ के सेंस में, जैसे वहाँ जाओ, गो there, तुम वहाँ जाना चाहते हो, you want to go there, तो वहाँ के लिए देयर का इस्तेमाल होता है। लेकिन यहाँ पे जो देयर का इस्तेमाल हुआ है, यहाँ पे देयर का कोई सेंस नहीं है, बस सेंटेंस के फॉर्मेशन के लिए देयर का इस्तेमाल किया गया है। क्योंकि यहाँ पे कुत्ते की बात हो रही है, किसी चीज़ के बारे में बात हो रही है, तो उसी को इंडिकेट करने के लिए देयर का इस्तेमाल किया गया है। तो once there was a dog, एक बार एक कुत्ता था। हु वेंडर्ड, हु, हु मतलब जो, यहाँ पे जो हु का मतलब होगा जो। हु, अब हु का जो इस्तेमाल होता है, हु का भी दो तरीके से इस्तेमाल किया जाता है। हु का एक सेंस तो होता है कौन, जब हु का इस्तेमाल क्वेश्चन के लिए किया जाए तो वहाँ पे कौन का सेंस आता है। लेकिन जब हु का इस्तेमाल सेंटेंस में किसी के बारे में इंडिकेट कर रहा हो तो वहाँ जो के सेंस में आता है। जैसे अ डॉग, who से पहले यहाँ पे अ डॉग है, तो डॉग के बारे में एक्स्ट्रा एक्टिविटी को बताने के लिए, उससे जुड़े हुए चीज़ों को बताने के लिए यहाँ पे हु का इस्तेमाल हुआ है, डॉग के बारे में बताने के लिए, इसलिए यहाँ पे जो होगा, हु का मतलब जो होगा। जैसे once there was a dog, एक बार एक कुत्ता था। हु जो, अब यहाँ पे हु किसके लिए है? जो, मतलब कुत्ते के लिए, जो कुत्ता, कुत्ते की बात हो रही है तो कुत्ता जो, वेंडर, वेंडर मतलब होता है इधर उधर घूमना, इधर उधर घूमना, वेंडर का मतलब होता है इधर उधर घूमना, W A N D E R, wander का मतलब इधर उधर घूमना होता है। और वेंडर का ये पास्ट फॉर्म है वेंडर्ड, क्योंकि जो ये सेंटेंस है ये पास्ट इंडिफिनिट टेंस का सेंटेंस है, इसलिए इसमें पास्ट फॉर्म इस्तेमाल किया गया है वेंडर का, वेंडर्ड। इसका पास्ट फॉर्म होता है we to vendered हो गया, V three wandered, wander wandered wandered. तो once there was a dog, एक बार एक कुत्ता था, हु वेंडर्ड, जो घूमता रहता था, घूमता फिरता रहता था। The streets, streets मतलब होता है सड़क, सड़कों पर, जो घूमता रहता था सड़कों पर। नाइट एंड डे, रात और दिन, नाइट मतलब रात, एंड और डे मतलब दिन, रात और दिन सड़कों पर घूमता रहता था। इन सर्च ऑफ फूड, भोजन की तलाश में, फूड मतलब भोजन, इन सर्च ऑफ मतलब की तलाश, तो इन सर्च ऑफ फूड मतलब भोजन की तलाश में इधर उधर घूमता रहता था सड़कों पर। कौन? कुत्ता। तो जो ये इन सर्च है, इन सर्च ऑफ, इसका मतलब हो गया कि खोज में, की तलाश में, जैसे यहाँ पे इस्तेमाल हुआ है इन सर्च ऑफ फूड, भोजन की तलाश में। इसको आप दूसरे तरीके से भी इस्तेमाल कर सकते हैं आप अलग सेंटेंस में, जैसे इन सर्च ऑफ गोल्ड, सोने की तलाश में, हीरे की तलाश में, इन सर्च ऑफ डायमंड। इस प्रकार से आप इन सर्च ऑफ का इस्तेमाल कर सकते हैं किसी चीज़ के तलाश के लिए, खोज के लिए, की तलाश में, की खोज में। तो यहाँ पे जो सेंटेंस हुआ, once there was a dog who wandered the streets night and day in search of food. एक बार एक कुत्ता था जो इधर उधर सड़कों पर घूमता रहता था रात और दिन भोजन की तलाश में। वन डे, एक दिन, वन डे एक दिन, ही फॉन्ड, उसे मिला या उसने पाया। यहाँ फॉन्ड, फॉन्ड का मतलब होता है पाना या मिलना, इसका जो है फाइंड होता है, फाइंड मतलब होता है पाना, किसी चीज़ को पाने के लिए हम लोग फाइंड का इस्तेमाल करते हैं, या कोई चीज़ मिलता है तो उसके लिए हम लोग फाइंड का इस्तेमाल करते हैं। और फाइंड का ये पास्ट फॉर्म है फाउंड, फाइंड का पास्ट फॉर्म we to होगा फाउंड, और we three भी होगा फाउंड, फाइंड फाउंड फाउंड। और ये जो सेंटेंस है ये भी हमारा पास्ट इंडिफिनिट टेंस का सेंटेंस है, इसलिए यहाँ पे फाइंड का पास्ट फॉर्म का इस्तेमाल हुआ है फाउंड। तो ही फाउंड, उसे मिला या उसने पाया। वन डे, एक दिन, ही फाउंड, उसे मिला या फिर उसने पाया, दोनों में से कोई भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। A big juicy bone, a big, एक बिग मतलब बड़ा, बिग का मतलब क्या होता है बड़ा, जूसी, जूसी मतलब होता है रसीला, रस से भरा हुआ, बोन मतलब हड्डी, तो एक बड़ा सा रसीला हड्डी उसने पाया या उसे मिला। तो यहाँ पे जो ही है कौन है, डॉग, ही का इस्तेमाल डॉग के लिए किया गया है। वन डे, एक दिन, ही फाउंड, उसने पाया, अ बिग जूसी बोन, एक बड़ा सा रसीला हड्डी उसने पाया। किसने? एक कुत्ते ने, कुत्ते ने एक बड़ा सा रसीला हड्डी पाया। जूसी का इस्तेमाल आप कर सकते हैं, जैसे मैं रसीले आम खाता हूँ, आई ईट जूसी मैंगो, मैं रसीले फल खाता हूँ, आई ईट जूसी फ्रूट्स। तो इस प्रकार से आप जूसी का इस्तेमाल कर सकते हैं। I eat juicy fruits, I eat a juicy mango. इस प्रकार से आप जूसी का इस्तेमाल कर सकते हैं। जूसी मतलब होता है रस से भरा हुआ, जिसमें रस हो, रसदार चीज़ें। तो यहाँ पे जो बोन है उसमें रस से भरा हुआ बोन था, सूखा हुआ बोन नहीं था, उसमें रसदार बोन था मतलब, तो जूसी बोन, इसलिए यहाँ पे बिग जूसी बोन, एक बड़ा सा रसीला मतलब रस से भरा हुआ, उसको हड्डी मिला किसको, कुत्ते को। एंड और he immediately grabbed it. And he, he मतलब उसने, किसने, ही किसके लिए हुआ, डॉग के लिए। ही उसने, इमीडिएटली, इमीडिएटली मतलब होता है तुरंत, शीघ्रता से, जल्दी से। इमीडिएटली मतलब तुरंत, शीघ्रता से, जल्दी से। उसने ग्रैब्ड, ग्रैब्ड का मतलब पकड़ना, पकड़ लिया। ग्रैब का मतलब होता है पकड़ना, जी आर ए बी, ग्रैब मतलब पकड़ना, इसी का पास्ट फॉर्म है ग्रैब्ड। तो ही इमीडिएटली ग्रैब्ड, ग्रैब्ड मतलब हुआ पकड़ लिया, उसने शीघ्रता से, उसने तुरंत से पकड़ लिया। इट, इसे, किसे, इट यहाँ पर इस्तेमाल हुआ है जूसी बोन के लिए। तो ही इमीडिएटली ग्रैब्ड it, उसने शीघ्रता से, उसने जल्दी से बिग जो जूसी बोन था उसे पकड़ लिया। यहाँ पे इट में जो इस्तेमाल जो हुआ है इट का, वो हुआ है जूसी बोन के लिए। ही इमीडिएटली ग्रैब्ड it, उसने इसे शीघ्रता से, तुरंत से पकड़ लिया। किसे, जूसी बोन को। बिटवीन के बीच में, बिटवीन his mouth, between अपने मुंह के बीच में, his mouth, his मतलब हो गया अपना, माउथ मतलब मुंह, बिटवीन के बीच में, बिटवीन का इस्तेमाल बीच के लिए किया जाता है। तो बिटवीन his mouth, अपने मुंह के बीच में उसने तुरंत उसे पकड़ लिया, उस हड्डी को तुरंत पकड़ लिया। तो ग्रैब मतलब हो गया पकड़ना, तो उसने तुरंत पकड़ लिया अपने मुंह के बीच में। अब यहाँ जो हिज का इस्तेमाल हुआ है वो पोजीशन को शो कर रहा है, तो सब्जेक्ट यहाँ पे क्या ही है, इसलिए इसका पोजीशन के लिए वर्ड क्या हुआ, हिज का प्रयोग हुआ, his mouth. अगर यहाँ पे सब्जेक्ट आपका आई होता तो जो यहाँ पे सेंटेंस बनता I immediately grabbed it between my mouth, यहाँ पे जो पोजीशन शो करता वो माई शो करता, तो ही का पोजीशन his show करता, इसलिए यहाँ पे हिज का इस्तेमाल किया गया है कि यहाँ अपने के बारे में बताने के लिए बात हुआ है, इसलिए यहाँ पे हिज का इस्तेमाल हुआ है, क्योंकि सब्जेक्ट यहाँ पे क्या है, ही है, इसलिए हिज का इस्तेमाल हुआ। तो ही immediately grabbed it between his mouth, उसने शीघ्रता से इसे पकड़ लिया अपने मुंह के बीच में। एंड और टुक ले गया, इट इसे, इसे ले गया, किसे ले गया, बोन को, हड्डी को। यहाँ इट किसके लिए इस्तेमाल हुआ, हड्डी के लिए, जूसी जो बोन है उसके लिए इस्तेमाल किया। टुक इट, इसे ले गया होम, घर। और जो, जो हमारा ये जो जूसी बोन था उस जूसी बोन को उसने अपने मुंह के बीच में पकड़ लिया और उसे घर ले गया। कौन, कुत्ता। On his way home, On मतलब पर, हिज मतलब अपना, वे मतलब रास्ता, होम मतलब घर। हिज यहाँ पे अपने के सेंस में आया है क्योंकि यहाँ पे भी ये पोजीशन दिखा रहा है, क्योंकि इस सेंटेंस में सब्जेक्ट ही है इसलिए उसका पोजीशन होगा हिज, इसलिए यहाँ पे हो जाएगा हिज मतलब अपना। तो अपने घर जाने वाले रास्ते पर, ऑन his way home, अपने घर जाने वाले रास्ते पर, ही उसने, ही का मतलब उसने, क्रॉस्ड पार किया, क्रॉस्ड, क्रॉस्ड क्रॉस का पास्ट फॉर्म है, C R O double S, cross मतलब होता है पार करना, और उसी का भी टू यानी पास्ट फॉर्म क्रॉस्ड होता है, भी थ्री भी क्रॉस्ड होता है। तो ये जो सेंटेंस है ये पास्ट इंडिफिनिट का सेंटेंस है, इसलिए यहाँ पे क्रॉस्ड का इस्तेमाल किया गया। तो उसने पार किया अ रिवर, एक नदी, रिवर का मतलब नदी, उसने एक नदी को पार किया, अपने घर जाने वाले रास्ते पर उसने एक नदी को पार किया। एंड और शाह, शाह मतलब देखा, सिन, सी का जो पास्ट फॉर्म होता है वो शाह होता है, सी मतलब होता है देखना और सी का past form V two saw होता है और भी थ्री सीन होता है, S double E N seen. तो S double E C, see मतलब होता है देखना, इसी का we to है सॉ। तो एंड सॉ उसने देखा, अनदर डॉग, अनदर मतलब होता है दूसरा, डॉग मतलब होता है कुत्ता, उसने दूसरा कुत्ता देखा। ही क्रॉस्ड अ रिवर, उसने एक नदी को पार किया और दूसरे कुत्ते को देखा। अब ये दूसरा कुत्ता कहाँ देखा? तो जब ये नदी पार कर रहा था तो नदी का जो पानी था, नदी का जो पानी था, उस नदी के पानी में उसने अपने परछाई को देखा और वो कुत्ता अपने ही परछाई को दूसरा कुत्ता समझ रहा था। तो यहाँ पे जो नदी पार कर रहा था, जब वो घर जा रहा था तो उसके घर जाने वाले रास्ते में एक नदी मिलती थी। अब उस नदी मिलती थी और उस नदी को पार कर करके वो घर जाता था। तो जब वो नदी को पार कर रहा था उसी दौरान उसने दूसरा कुत्ता देखा। तो उसने दूसरा कुत्ता रियल में नहीं देखा, उसने कहाँ देखा दूसरा कुत्ता? तो जब नदी पार कर रहा था तो नदी का जो पानी था उस पानी में उसने अपना ही परछाई देखा, तो उसको लगा कि वहाँ दूसरा कुत्ता है, लेकिन वो कुत्ता कौन था? उसी कुत्ते का परछाई था जो नदी के पानी में दिखाई दे रहा था। तो उसने दूसरे कुत्ते को देखा, who also had a bone in its mouth, who also had, who also had, जिसके पास, दूसरे कुत्ते की बात हो रही है यहाँ पे, हु किसके लिए आया? दूसरे कुत्ते के लिए आया, तो दूसरे कुत्ते के पास, जिसके पास यानी दूसरे कुत्ते के पास, ये कहना चाह रहा है। इन इट्स माउथ, उसके मुंह में भी एक हड्डी था। तो यहाँ पे जो बात हो रहा है वो दूसरे कुत्ते की बात हो रहा है। तो बोल रहा है कि उसने दूसरे कुत्ते को देखा जिसके पास उसके मुंह में भी एक हड्डी था। इन इट्स माउथ मतलब उसके मुंह में एक हड्डी था। Who also had a bone in its mouth, उसके मुंह में भी एक हड्डी था, जिसके मुंह में भी एक हड्डी था। तो ये जो पूरा सेंटेंस क्या बनेगा, ऑन his way home, अपने घर जाने वाले रास्ते पर, ही क्रॉस्ड अ रिवर, उसने एक नदी को पार किया, किसने? कुत्ते ने। एंड सॉ अनदर डॉग, और दूसरे कुत्ते को देखा। Who also had a bone in its mouth, जिसके पास उसके मुंह में भी एक हड्डी था।
He wanted, ही मतलब वो, वांटेड मतलब चाहता था, वांटेड वांट, वांट का पास्ट फॉर्म है, want, W A N T, want, want मतलब होता है चाहना, और इसका we to wanted होता है, we three भी वांटेड होता है। तो यहाँ पे we to का इस्तेमाल हुआ है क्योंकि ये पास्ट इंडिफिनिट का सेंटेंस है। तो he wanted, वह चाहता था, ही मतलब वह, वांटेड चाहता था, दैट मतलब उस, बोन मतलब हड्डी, वह उस हड्डी को चाहता था, फॉर हिमसेल्फ अपने लिए। अब यहाँ हिमसेल्फ का इस्तेमाल हुआ है अपने के सेंस में, अपने लिए। फॉर मतलब के लिए होता है, हिमसेल्फ मतलब अपना, यानी अपने लिए, फॉर हिमसेल्फ अपने लिए। तो यहाँ पे हिमसेल्फ का इस्तेमाल क्यों हुआ है, क्योंकि यहाँ पे जो सेंटेंस का जो सब्जेक्ट वो ही है और ही का पोजीशन हिमसेल्फ शो करता है, इसलिए यहाँ पे हिमसेल्फ का इस्तेमाल हुआ है। तो he wanted that bone for himself, वह अपने लिए उस हड्डी को चाहता था। टू मतलब भी, टू का मतलब क्या होता है भी, वह अपने लिए भी उस हड्डी को चाहता था। अब वो क्या हुआ कि जो कुत्ता था वो नदी क्रॉस करने के दौरान वह दूसरा कुत्ता देखा, यानी अपनी परछाई को देखा। उस परछाई में अब उसके मुंह में हड्डी था, तो परछाई में भी उसको हड्डी दिख रहा है उस कुत्ते के पास, तो वह उस हड्डी को भी चाहता था। उसे लगा दूसरा कुत्ता है और उसके मुंह में भी एक हड्डी है, तो मुझे वो भी हड्डी चाहिए। इस कुत्ते को ऐसा मन कर रहा था, ऐसा चाह रहा था कि वो जो हड्डी है दूसरे कुत्ते के पास वो भी मुझे मिल जाए। बट लेकिन, एज जैसे ही, एज मतलब जैसे ही, ही उसने ओपनड, ओपन मतलब होता है खोलना, ओपन का मतलब होता है खोलना, ओपन का ही पास्ट फॉर्म ओपनड है, O P E N, open मतलब खोलना, ओपन we to हो गया, we three भी ओपन ही होता है, तो पास्ट फॉर्म हो गया इसका open. But as he opened, लेकिन जैसे ही उसने खोला, क्या खोला, his, his मतलब अपना, माउथ मतलब मुंह, जैसे ही उसने अपना मुंह खोला, the bone हड्डी, बोन मतलब हड्डी, he was biting जिसे वह काट रहा था। अब यहाँ पे बाइट, बाइट का मतलब होता है काटना, बाइट का क्या मतलब होता है काटना। अब कट का मतलब भी काटना होता है, लेकिन किसी चीज़ को काटने के लिए कट का इस्तेमाल होता है, लेकिन स्पेशली दांत से काटने की जब बात हो तो वहाँ पे बाइट का इस्तेमाल होता है, B I T E bite, दांत से काटने के लिए बाइट का इस्तेमाल किया जाता है। इसका जो पास्ट फॉर्म होता है we to वो होता है bit, B I T bit, V three होता है bitten, B I double T E N bitten, और जो we four होता है वो होता है बाइटिंग, जिसमें I N G का फॉर्म लगता है बाइटिंग। तो यहाँ पे जो सेंटेंस है वो पास्ट कॉन्टिन्यूअस का सेंटेंस है, इसलिए यहाँ पे बाइटिंग का इस्तेमाल हुआ है, यानी काट रहा था, जिसे वह काट रहा था। The bone हड्डी, he was biting वह काट रहा था, he was biting मतलब वह काट रहा था। तो हड्डी जिसे वह काट रहा था, फेल, फेल मतलब गिर गया, फेल फॉल का पास्ट फॉर्म है, F A double L fall, fall का मतलब होता है गिरना, किसी चीज़ का गिरने की बात हो तो उसमें फॉल का इस्तेमाल होता है। और फॉल का we to होगा फेल, और we three हो जाएगा फॉलन। तो यहाँ पे we to का इस्तेमाल हुआ है फेल पास्ट फॉर्म। तो ही वॉज बाइटिंग यानी हड्डी जिसे वह काट रहा था, यानी जिसे वह कुत्ता दांत में काट रहा था, वह हड्डी फेल गिर गया। इनटू द रिवर नदी में गिर गया। रिवर मतलब नदी, नदी में, इनटू मतलब में गिर गया। अब यहाँ पे इनटू का इस्तेमाल हुआ, यहाँ पे इनका भी इस्तेमाल हो सकता था, लेकिन यहाँ पे इनटू का इस्तेमाल क्यों हुआ, इनका क्यों नहीं हुआ? तो इसका लॉजिक क्या है? तो इन का इस्तेमाल में के लिए होता है और इनटू का भी में के लिए होता है, लेकिन जो इनटू का इस्तेमाल होता है वो ऐसी चीज़ों के लिए जहाँ पे मोशन को दिखा रहा हो, गति को। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ फेल यानी गिर गया, कहाँ गिर गया? नदी में गिर गया, यानी कोई एक वस्तु एक स्थान से दूसरे स्थान पे जा रहा है, यानी वो गिर रहा है। यहाँ पे गिरने को शो कर रहा है, यानी एक स्थान से दूसरे स्थान पे पहुँच रहा है, यानी वो जो हड्डी है वो ऊपर में था और वो गिर के कहाँ जा रहा है? नदी में, यानी वो ऊपर से नीचे की ओर आ रहा है, मतलब एक मोशन को शो कर रहा है। और जहाँ पे मोशन को शो करता है वहाँ पे इनटू का इस्तेमाल होता है, वहाँ में के लिए इनटू का इस्तेमाल होता है। तो गिर कहाँ रहा है? नदी में गिर रहा है, नदी में, तो रिवर में यानी में इनटू, तो यहाँ पे इनटू का इस्तेमाल होगा, इन का इस्तेमाल नहीं होगा, क्योंकि यहाँ पे मोशन को शो कर रहा है। तो यहाँ पे नदी में गिर गया मतलब फेल इनटू द रिवर, वह नदी में गिर गया। क्या गिर गया? जो हड्डी जिसे जो कुत्ता मुंह में दबा के रखा था वो नदी में गिर गया। हुआ क्या कि वो देखा कि हड्डी था उसके पास, मतलब कुत्ते के पास, अब वो नदी में गया। तो जब नदी के पास वो गया तो उसको परछाई में अपना ही परछाई दिखा उसको, मतलब नदी के पानी में अपना परछाई दिखा, उस परछाई में भी उसको एक कुत्ता दिख रहा था, हड्डी दिख रहा था, क्योंकि उसके पास भी जो जो चीज़ था वो परछाई में दिखेगा। तो जब उसे दूसरा कुत्ता नज़र आया तो उसे लगा कि ये दूसरे कुत्ते के पास भी हड्डी है, वो हड्डी हम ले लेंगे। तो वो उस हड्डी को पाने के लिए मुंह खोला तो उसके पास जो हड्डी था वो हड्डी कहाँ? नदी में गिर गया। अब वो नदी में परछाई देख रहा था, अब वो हड्डी को चाह रहा था तो वो मुंह खोला, तो उस हड्डी को पाने के चक्कर में, परछाई वाला हड्डी पाने के चक्कर में इसने मुंह खोल दिया और जो इसके पास ऑलरेडी पहले से हड्डी था वो क्या हुआ? नदी में गिर गया। एंड सैंक, और डूब गया। सैंक, सिंक का पास्ट फॉर्म है, सिंक मतलब होता है डूबना। सिंक का we to हो गया सैंक और we three होगा sunk, S U N K sunk, V two S N K और एस I N K sink मतलब होता है डूबना। तो सिंक का we to सैंक और we three संक होगा। तो सैंक मतलब डूब गया। तो यहाँ पे जो हड्डी था वो क्या हो गया? नदी में गिर गया और डूब गया। दैट नाइट, दैट मतलब उस, नाइट मतलब रात, दैट नाइट मतलब होगा उस रात। उस रात ही वेंट होम हंग्री, ही वह, वेंट चला गया, वेंट गो का पास्ट फॉर्म है, गो मतलब होता है जाना, गो का we to होगा वेंट और we three होता है गॉन। तो यहाँ पे we to का इस्तेमाल हुआ है क्योंकि ये सेंटेंस पास्ट इंडिफिनिट टेंस का सेंटेंस है और पास्ट इंडिफिनिट टेंस में we to का इस्तेमाल होता है।
तो that night, उस रात, ही वेंट, वह चला गया, होम, घर, वह घर चला गया, हंग्री, हंग्री मतलब होता है भूखा, तो वह भूखा ही घर चला गया। उस रात वह भूखा ही घर चला गया। वह मतलब कौन? कुत्ता, यानी कुत्ता भूखा ही घर चला गया। वह लालची किया, दूसरा हड्डी पाने के चक्कर में अपना हड्डी खो दिया। तो ये जो कहानी है यहीं पे इसका फिनिश होता है, ये यहीं पे एंड होता है स्टोरी। तो ये स्टोरी क्या था? तो एक कुत्ता रहता है, उसने अपने परछाई में देखा कि एक हड्डी, उस हड्डी को पाने के चक्कर में वह अपना ही हड्डी को खो देता है, वो नदी में गिरा देता है। और लास्ट में फाइनली उसको क्या होता है, भूखा ही रहना पड़ता है, वो भूखा ही घर चला जाता है। तो चलिए अब हम लोग बात करते हैं मॉरल ऑफ द स्टोरी की। जो हमने स्टोरी को पढ़ा, रीड किया, इस स्टोरी से हमें क्या मॉरल लेसन मिलता है, मतलब क्या हमें शिक्षा मिलता है, क्या हमें इससे इंस्पिरेशन मिलता है, क्या सीखने को मिलता है, तो उसके बारे में बात करते हैं। तो मॉरल ऑफ द स्टोरी हमारा है, if we always envy what others have, will end up losing what we already have, just like the greedy dog. If, if मतलब होता है यदि, वी मतलब हम लोग, ऑलवेज मतलब हमेशा, एनवी मतलब होता है ईर्ष्या करना, जल, जलना किसी चीज़ से, किसी से जलना, ईर्ष्या करना। व्हाट मतलब जो, अदर्स हैव मतलब दूसरों के पास, अदर्स मतलब दूसरे, हैव मतलब के पास है। तो if we always envy what others have, if यदि हम लोग हमेशा जलते हैं जो दूसरों के पास है, what others have जो कुछ भी दूसरों के पास है, इसको समझिए, जो कुछ भी दूसरों के पास है, इसमें कहना चाह रहा है जो कुछ भी दूसरों के पास है उससे यदि हम लोग हमेशा जलते हैं, किसी चीज़ के पास मतलब किसी दूसरे लोगों के पास जो कुछ भी है, जैसे मेरे पास जो चीज़ नहीं है, मेरे पास गाड़ी नहीं है, लेकिन किसी और के पास गाड़ी है, तो उसका गाड़ी को देख के हम लोग जलते हैं। तो जो कुछ भी दूसरों के पास है उसको देखकर अगर हम लोग हमेशा जलते हैं, उसको देखकर अगर हम लोग हमेशा जलते हैं, ईर्ष-, उससे ईर्ष्या करते हैं, तो we will end up losing. We मतलब हम लोग, will end up losing मतलब खो देंगे, एंड अप लूजिंग मतलब खोना, और यहाँ पे विल का इस्तेमाल हुआ है तो ये फ्यूचर की बात कर रहा है, तो हम लोग खो देंगे, खो देंगे, हम लोग खो देंगे। व्हाट जो वी ऑलरेडी हैव, जो वी मतलब हम लोगों के पास, we have हम लोगों के पास, ऑलरेडी मतलब पहले से ही, ऑलरेडी मतलब पहले, जो हम लोगों के पास पहले से ही है, जो हम लोगों के पास पहले से ही है। Just like the greedy dog, just like the greedy dog, greedy मतलब लालची, डॉग मतलब कुत्ता, लालची कुत्ते की तरह, लालची कुत्ते की तरह हम लोग खो देंगे। तो ये जो हमारा सेंटेंस है इसका पूरा सेंस क्या है? तो कभी-कभी क्या होता है कि जो हमारा इंग्लिश होता है इसमें जो हम लोग ट्रांसलेट करते हैं इसको इंग्लिश टू हिंदी में, तो जब इसको ट्रांसलेट करते हैं तो एग्जैक्ट जब हम लोग ट्रांसलेट करते हैं तो उसका जो सेंटेंस का जो है सही मीनिंग हम लोग नहीं निकाल पाते हैं। तो कभी-कभी क्या होता है कि उसको अपने भाषा में अपने हिसाब से उसको ढालना पड़ता है, उसको समझने के लिए थोड़ा उसको अलग तरीके से मतलब अपने हिसाब से उसको समझना पड़ता है। तो इसमें भी अगर हम लोग इसको लाइन बाय लाइन अगर हम इसको ट्रांसलेट करें तो क्या होगा, थोड़ा समझने में कठिनाई होगा। तो इसको अपने हिसाब से भी थोड़ा समझना चाहिए कि आखिर ये लाइन कहना क्या चाह रहा है। जैसे ये लाइन बोलना चाह रहा है, जैसे क्या है कि if we always envy what others have, जो कुछ भी दूसरे के पास है, जो कुछ भी दूसरों के पास है, यदि हम लोग उसको देखकर हमेशा जलते हैं, हमेशा ईर्ष्या करते हैं, जो कुछ भी दूसरों के पास है उसको देखकर अगर हम लोग हमेशा ईर्ष्या करते हैं, जलते हैं, तो we will end up losing what we already have. तो जो कुछ हमारे पास पहले से है हम लोग उसको खो देंगे। जो कुछ हमारे पास पहले से ही है हम लोग उसको खो देंगे। Just like the greedy dog, जैसे कि लालची कुत्ते की तरह, जो लालची कुत्ते की जो दशा हुई थी इस कहानी में, उसी की तरह हम लोग खो देंगे। तो जो कुछ भी दूसरों के पास है अगर उसको देखकर हम लोग हमेशा उससे जलते हैं, उससे ईर्ष्या करते हैं, तो ऐसे में हम लोगों के पास पहले से जो चीज़ें हैं उन चीज़ों को भी हम लोग खो देंगे, जिस प्रकार से इस कहानी में कुत्ते ने खो दिया था। Just like the greedy dog, लालची कुत्ते की तरह हम लोग पहले से जो हमारे पास है उसको भी हम लोग खो देंगे। ये हमारा मॉरल ऑफ the story है। तो इसमें, इसमें जो कुत्ता था क्या किया था, उसके पास जूसी बोन मिला हड्डी उसको, लेकिन वो लालची किया क्या, वो दूसरा एक और चाहता था जो अपना परछाई में देख लिया था कुत्ते के पास हड्डी, उसके चक्कर में उसके पास जो हड्डी था वो खो देता है। तो यही हमें सिखाता है कि जो कुछ भी हमारे पास है उसी से हमें संतुष्ट रहना चाहिए। तो ये जो हमारा स्टोरी है ये हमें सिखाता है कि जो कुछ भी दूसरों के पास है उससे हमें ईर्ष्या नहीं करना चाहिए। दूसरों के पास है तो है, जो मेरे पास है हमें उसी में संतुष्ट होना चाहिए कि चलो मेरे पास ये तो है। अगर दूसरों के पास कार है तो हमें ये नहीं सोचना चाहिए उसके पास कार है उससे जलना चाहिए, नहीं, मेरे पास साइकिल है कोई बात नहीं, कम से कम मेरे पास साइकिल तो है। क्योंकि अगर हम कार की लालच करेंगे तो पता चला कार के चक्कर में जो मेरे पास साइकिल है वो भी चला जाएगा। तो इस प्रकार से हमें जो मेरे पास है, जो हम लोग के पास है, उसी में संतुष्ट होना चाहिए और दूसरों से कभी जलन नहीं करना चाहिए, कभी उस पर ईर्ष्या नहीं करना चाहिए। तो ये हमें ये स्टोरी हमें सिखाता है। तो चलिए दोस्तों, अब आगे हम लोग बात करते हैं इस स्टोरी से जुड़े हुए कुछ इंपॉर्टेंट वर्ड्स के बारे में। तो चलिए हम लोग पहले वर्ड्स की ओर चलते हैं। पहला वर्ड हमारा है वेंडर्ड। वेंडर्ड, वेंडर का पास्ट फॉर्म है, W A N D E R, wander. Wander का मतलब होता है घूमते रहना, इधर उधर घूमना। उसी का we to है वेंडर्ड और we three है वेंडर्ड। जूसी, जूसी मतलब होता है रसीली, रसदार चीज़ें के लिए हम लोग जूसी का यूज करते हैं। रस से भरा हुआ कोई चीज़ को दिखाना हो तो उसमें हम लोग जूसी का इस्तेमाल करते हैं। जैसे रसीले आम, आपको बोलना है रसीले आम तो जूसी मैंगो, रसीले फल, जूसी फ्रूट्स। तो इस प्रकार से जूसी का इस्तेमाल होता है। अगला वर्ड है इमीडिएटली। इमीडिएटली मतलब तुरंत, शीघ्रता से, जल्दी से, जल्दी के लिए इमीडिएटली का हम लोग इस्तेमाल करते हैं। अगला वर्ड है ग्रैब्ड। ग्रैब्ड, ग्रैब्ड, ग्रैब का पास्ट फॉर्म है। ग्रैब मतलब होता है पकड़ना और ग्रैब का we to है ग्रैब्ड और we three भी ग्रैब्ड है, यानी ग्रैब्ड मतलब हो गया पकड़ लिया, पास्ट फॉर्म है, पकड़ लिया। अगला वर्ड है सैंक। सैंक का मतलब हो गया डूब गई।
Sank sink का पास्ट फॉर्म है। सिंक मतलब होता है डूबना, S I N K sink. Sink का मतलब होता है डूबना। सिंक का we to हो गया सैंक और we three होता है संक। तो सैंक मतलब हो गया डूब गई। अगला वर्ड है envy, E N V Y, envy. Envy का मतलब होता है ईर्ष्या करना, जलना, किसी चीज़ से किसी से जलना, किसी से ईर्ष्या दिखाना, उसके लिए हम लोग एनवी वर्ड का इस्तेमाल करते हैं। बाइट, बाइट का मतलब होता है काटना, B I T E bite, bite मतलब काटना। बाइट का इस्तेमाल दांत से काटने के सेंस में होता है। जब भी हम दांत से काटने का बात करते हैं तो उसमें हम लोग बाइट का इस्तेमाल करते हैं। जैसे बोलते हैं हम लोग, मैं एप्पल दांत से काटता हूँ, यानी मैं सेब दांत से काटता हूँ, तो आई बाइट एन एप्पल, इस तरह से हम लोग बनाते हैं। तो जब दांत से काटने का सेंस इस्तेमाल होता है तो उसमें बाइट का इस्तेमाल होता है, और अदर किसी चीज़ को काटने का जब बात हो तो उसमें कट का इस्तेमाल होता है, और बहुत सारे चॉप होता है। तो बहुत सारा का वर्ड्स, बहुत सारे अलग-अलग तरह से अलग-अलग वर्ड्स का इस्तेमाल होता है। लेकिन जो हम लोग जब दांत से काटने का इस्तेमाल करते हैं, दांत से काटने का सेंस दिखाना रहता है, तो वहाँ पे हमें बाइट का इस्तेमाल किया जाता है। बाइट का आपका पास्ट फॉर्म बीट होता है, V two, B I T bit, और we three होता है bitten, B I double T E N bitten. तो बाइट मतलब हो गया काटना। अगला जो वर्ड है वो है ग्रीडी। ग्रीडी, ग्रीडी मतलब होता है लालची, लालची। ग्रीडी का मतलब लालची, लोभी, जो लोभी, लोभी होता है, लालची होता है, उसके लिए हम लोग ग्रीडी वर्ड का इस्तेमाल करते हैं। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट वर्ड्स हैं जो हमें इस स्टोरी के माध्यम से मिले हैं। आप इन वर्ड का सेंटेंस बनाने का प्रयास कीजिए। इन वर्ड से आप पाँच छः सेंटेंसेस बनाइए, इससे आपको इन वर्ड्स में कमांड हो जाएगा। और जब वर्ड्स में कमांड होगा तो आपको ये वर्ड्स लंबे समय तक याद होगा, लंबे समय तक आप इसे याद करके रख पाएंगे और आप इसको अपने इंग्लिश में डेली यूज में इस्तेमाल कर पाएंगे। इससे आपका इंग्लिश में इंप्रूवमेंट देखने को मिलेगा। तो दोस्तों, इस प्रकार से हम लोग आज के इस सेशन को यहीं समाप्त करते हैं। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगता है दोस्तों, तो आप हमारे वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और अपने दोस्तों तक हमारे वीडियो को शेयर करें ताकि वे भी हमारे वीडियो को देख सकें। तो thank you for watching my video दोस्तों, धन्यवाद।